हिंद। एक बहुत बड़ी खबर आ रही है बिहार एसटीटी को लेकर। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि जैसा कि आज मानसून विधानसभा सत्र का आज दूसरा दिन जो चला, उसमें जो बातें कही गई, कहीं भी बिहार एसटीटी को लेकर बड़ी बातें नहीं कहीं उठाई गई। ऐसे तो सड़क पर बहुत सारे बातें बोलते हैं हमारे जो विपक्ष के नेता, लेकिन ये एसटीटी पर उतना जागरूक नहीं दिखते हैं अंदर। तो ये सारी चीज़ हुई, लेकिन सकारात्मक पहल तो है ही कि हम लोगों की बहाली जो है सातवें चरण में होने वाली है, लेकिन कब होती है इस पर संशय बना हुआ है। और जैसा कि उन्होंने कहा था कि पात्रता परीक्षा है और सभी को नौकरी दी जाएगी, लेकिन इतने बड़ी मात्रा में जब वो रिजल्ट आ गया है तो कैसे इसको एडजस्ट किया जाए। इसके लिए एक ही उपाय बनते हैं कि सीट को इंक्रीजमेंट कर दिया जाए और सभी को डायरेक्ट नियुक्ति पत्र दिया जाए। ये सारे मामले हैं, लेकिन हम लोगों को तो आंदोलन करते रहना है, क्योंकि जब तक दबाव बनाएंगे नहीं तब तक कुछ होगा नहीं। देखिए, नेता लोगों का बातों का विश्वास नहीं है, वो राजनीतिक फ़ायदा के लिए कुछ भी बोल सकते हैं और कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन जहाँ तक बिहार, जैसे आज हम लोगों को आशा था कि आज पूरे जो सत्र है उसमें बिहार एसटीटी का मामला गूंजेगा और तुरंत इसकी शेड्यूल जारी हो जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं, क्योंकि देखिए हमारे सामने विपक्ष के नेता कुछ और बोलते हैं और अंदर कुछ और बोलते हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन बिहार एसटीटी सातवें चरण में बहाली के लिए तैयार तो है, लेकिन इसके बीच एक बहुत बुरी खबर आ रही है जो कि बिहार एसटीटी वालों के लिए खासकर ज़्यादा परेशान करने वाली बात है। बात ऐसी है कि जो प्राथमिक शिक्षक निदेशक थे रंजीत कुमार जी, उनका जो है तबादला कर दिया गया है। अब हमारे प्राथमिक शिक्षक निदेशक वो नहीं रहेंगे, अब हमारे प्राथमिक शिक्षा निदेशक अमरेंद्र प्रसाद सिंह हो जाएंगे। वो प्राथमिक शिक्षा निदेशक बिहार सचिव उद्योग विभाग पटना को देख सकते हैं। यहाँ पे जो दिया गया है इस न्यूज़ को भी आप थोड़ा सा गौर से देखिएगा। तो अमरेंद्र प्रसाद सिंह जो है विशेष सचिव उद्योग विभाग बिहार पटना को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक निदेशक प्राथमिक शिक्षा बिहार पटना के पद पर पद स्थापित किया जाता है। और यहाँ पे देखिए कहाँ पे उनको किया गया है, तो डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह को ये जो है निदेशक प्राथमिक शिक्षा बिहार पटना स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक निदेशक पंचायती राज बिहार पटना के पद पर पद स्थापित किया जाता है। तो ये सारी चीज़ों है, इतने बढ़िया ढंग से ये नियोजन इकाई को छठे चरण में चला रहे थे और जैसे कि हम लोगों को उनसे बड़ी आशा थी, वो हर बातों को स्पष्ट रूप से अब जान चुके थे। और उन्होंने कह भी दिया था कि पहला से लेकर आठवें तक और जोर एस टी टी दो हज़ार उन्नीस है उन सभी को मौका दिया जाएगा सातवें चरण में, और वो भी ऑनलाइन सेंट्रलाइज्ड वे में और डोमिसाइल के साथ। तो ये सारे चीज़ों की जानकारी बारीकी से थी और बड़ी अच्छा एक्शन लिया करते थे, हर बातों को स्पष्ट रूप से वो बताते थे। लेकिन जो आने वाले आगे जो है अमरेंद्र कुमार जी, अब उनका कितना अनुभव है, कैसे चलाते हैं, ये तो अब सोचने वाली बात है। लेकिन जो कोई के एडजस्ट हो जाता है तो उसके बाद थोड़ा सा परेशानी तो हम लोगों को भी होती है, लेकिन दुआ करो कि वो और अच्छे होंगे और हम लोगों की प्रक्रिया को और तेज़ी से आगे बढ़ाने का काम करेंगे। लेकिन एक दुखद समाचार है, चूँकि उनका तबादला हो जाना अभी भर्ती प्रक्रिया के लिए एक बहुत बड़ी बात है।